आज हम व्याकरण का पाठ एक, भाषा लिपि और व्याकरण का भाग दो पढ़ेंगे। राष्ट्रभाषा, पूरा राष्ट्र जिस भाषा में बातचीत करता है, उसे राष्ट्रभाषा कहते हैं। इसे हम संपर्क भाषा भी कह सकते हैं। हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है। राजकाज की भाषा को राजभाषा कहते हैं। बोली, किसी भाषा का आरंभिक रूप बोली होता है। बोलचाल के काम आने के कारण उसे बोली कहते हैं। व्याकरण, भाषा के नियमों का शास्त्र व्याकरण कहलाता है। व्याकरण के तीन अंग होते हैं। वर्ण, वह छोटे से छोटा ध्वनि चिन्ह जिसके टुकड़े नहीं हो सकते, वर्ण कहलाता है। शब्द, वर्णों के मेल से बने अर्थवान और स्वतंत्र समूह को शब्द कहते हैं। एक आशय को प्रकट करने वाला पद समूह वाक्य कहलाता है। हिंदी की बोलियाँ, हिंदी के निर्माण में 18 बोलियों का योगदान है। इन बोलियों को पाँच भागों में बांटा गया है। पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी, राजस्थानी और पहाड़ी। धन्यवाद।